अनंतनाग लोकसभा क्षेत्र में पोलिंग की रफ्तार वक्त के साथ तेज होती जा रही है और इस समय हम अनंतनाग के सिरहामा इलाके में हैं। यहाँ पे बड़ी संख्या में देखें तो मतदाता है, लाइन्स में लग चुके हैं और अभी पहला ही घंटा पूरा हो चुका है वोटिंग का। बड़ी संख्या में महिला और पुरुष यहाँ पे वोट डालने के लिए आए हैं और जैसा कि उम्मीद की जा रही थी कि इस बार अनंतनाग के इलाके में भी अच्छी खासी वोटिंग होगी, तो वो देखने को यहाँ पे मिल रहा है। कुल मिला के देखें तो दक्षिण कश्मीर के अनंतनाग और कुलगाम के 11 असेंबली सेगमेंट्स में तकरीबन 10,94,000 मतदाता आज अपने मत का प्रयोग करेंगे। पिछली बार के चुनाव में यहाँ पे जो मत प्रतिशत रहा था केवल 9% ही रहा था। केवल 9% मतदाताओं ने अपने मत का प्रयोग किया था, लेकिन इस बार उम्मीद की जा रही है कि ये आंकड़ा और बढ़ेगा। कुल 18,30,000 मतदाता अनंतनाग, कुलगाम, पुंछ और राजौरी के इलाकों में आज वोट करेंगे और जो मुख्य मुकाबला है वो PDP अध्यक्ष महबूबा मुफ्ती, नेशनल कॉन्फ्रेंस से मियां अल्ताफ और अपनी पार्टी से जो है जफर इकबाल मनहास के बीच है। जफर इकबाल मनहास की बात करें तो उनको बीजेपी का भी समर्थन हासिल है, क्योंकि बीजेपी इन चुनावों में अपने प्रतिनिधि नहीं उतारी है और इसीलिए अपनी पार्टी के प्रत्याशी को वोट देने की बात उन्होंने अपने समर्थकों से की है। कुल मिला के देखें तो मुख्य मुद्दा यही यहाँ पर भी धारा 370 के हटाए जाने के बाद लोगों का मूड है और पिछले 10 साल से जो लोकसभा चुनाव तो हुए थे एक बार 2019 में, लेकिन 2014 के बाद विधानसभा चुनाव नहीं हुए हैं। इसीलिए लोगों को ये उम्मीद है कि इन चुनावों के बाद जो है विधानसभा चुनाव भी हो जाएंगे और इसीलिए लग रहा है कि लोगों में उत्साह ज्यादा है। हम यहाँ से कुछ लोगों से बात करने की कोशिश करेंगे जो कि सुबह सुबह आज यहाँ पे लाइन पे पहुंचे। आपका नाम क्या है भैया?
मुजफ्फर अहमद भट्ट।
जफर साहब, आप किस मुद्दे पर आज आप वोट करने के लिए आए हैं आज सुबह सुबह यहाँ पे?
इस पर से मैं पढ़ता नहीं।
आपका नाम क्या है?
मैं नहीं दूंगा।
मैं आप नहीं बोलेंगे। आपका नाम? आपका नाम?
अर्शिद अहमद।
अर्शिद, किस मुद्दे पे आप वोट आज करने के लिए आए?
हमारे जो मसाइल है, जो मसले हैं, वो हल होना चाहिए। कोई भी काम होना चाहिए, वो हल होना चाहिए।
10 साल से असेंबली चुनाव नहीं हुए, क्या आपको उम्मीद है कि इसके बाद असेंबली चुनाव?
हाँ, इंशाल्लाह होगा। इसी उम्मीद पे हमें यहाँ आज वोट डालेंगे, इंशाल्लाह जो मसाइल हैं वो हल हो जाएंगे।
आपका नाम? देखिए, ज्यादातर मतदाता कैमरा देख के डर जाते हैं और कैमरा के सामने बात करने की से करते हैं। यहाँ पे एक और सज्जन है, आपका नाम?
फारूक अहमद।
फारूक साहब, आज क्या सोच के आप वोट डालने के लिए यहाँ पे आए हैं?
न हज, अमे मूजूब योर गि हालात गژھٕنۍ ठीक, बाकी हिसाब किताब गژھِ आसुन ठीक, अमे खतरु बाकी।
आपका नाम?
मोहम्मद अब्बास मीर।
अब्बास, आप आज वोट डालने के लिए आए हैं, क्या सोच के वोट डालने के लिए?
पहला वोट है हमारा, हमारा वोट नेशनल कॉन्फ्रेंस को जाएगा। उसने हमारे साथ बहुत अच्छा यहाँ पे काम किया है, इसी वजह से हम वोट डालेंगे।
तो इससे पहले आपने वोट नहीं डाला था, क्यों नहीं डाला था और आज क्यों डाल रहे हैं?
एज कम है, आज हमारा पहला वोट है।
पहला वोट है, तो कैसा लग रहा है पहला वोट?
हाँ, बढ़िया।
लेकिन आप बहुत ज्यादा सीरियस लग रहे हैं।
सीरियस नहीं है, मगर वोट डालेंगे इंशाल्लाह तरक्की के लिए।
क्या उम्मीद है आपको कि जो चुन के आएंगे?
उम्मीद है जो आने वाले आएंगे हमारे साथ अच्छा बर्ताव करेंगे और हमारी काम करेंगे, बस ऐसे।
तो यहाँ पे कुछ और लोग हैं, इनसे बात करने की कोशिश करते हैं। आपका नाम जान सकते हैं? आप भी बात नहीं करेंगे। आपका नाम?
नहीं, जायद अहमद।
आप भी सजाद, आप यहाँ वोट डालने के लिए आए हैं, तो क्या क्या मुद्दा लेके आप क्या सोच के वोट डालने के लिए आए?
हम ये सोच वोट डाल के सोच रहा है कि कोई असेंबली पार्लियामेंट बन सकता है, इसलिए।
पिछले 10 साल से असेंबली चुनाव नहीं हुए हैं, तो उससे कुछ
2 साल को इस साल पहला वोट है,
इस साल पहला वोट है आपका, तो कैसा लग रहा है ये पहले वोट?
पहला वोट है इस साल। अच्छा लग रहा हूँ सर।
तो यहाँ पे कुछ और लोग हैं। भैया आपका नाम? आपका नाम?
इम्तियाज़ अहमद।
इम्तियाज साहब, आप वोट डालने के लिए आए हैं, किस मुद्दे पे आप वोट आज करेंगे?
हाँ, यहाँ की डेवलपमेंट पे, जो यहाँ पे डेवलपमेंट हुई इसके लिए मैं वोट देना चाहता हूँ।
वोट देना चाहते हैं।
हाँ,
पिछले 10 सालों से यहाँ पे असेंबली चुनाव नहीं हुए हैं, तो क्या उससे असर हो रहा है?
नहीं, ये तो अब पता चलेगा, इसी इलेक्शन में पता चलेगा किस तरह की वोटिंग रहेगी, उसी के हिसाब से असेंबली इलेक्शन भी हो जाएंगे फिर बाद में।
आप चाहते हैं असेंबली चुनाव हो,
मैं चाहता हूँ वो हो जाए, पंचायत इलेक्शन भी हो जाए और असेंबली इलेक्शन भी हो जाए।
तो इस बार क्या मुद्दा होगा इस लोकसभा चुनाव के लिए, क्योंकि 2019 के बाद ये पहला चुनाव है जो हो रहा है।
हाँ, लोग का दिल जो है वो इस बार कुछ अलग सा करना चाहते हैं, मतलब कि यहाँ पे जो भी प्रीवियस डेवलपमेंट हुई है लोग उसी के हिसाब से वोट डालना चाहते हैं, उसी पे वो अपना ज़्यादा फोकस करना चाहते हैं।
तो यहाँ पे जो लोग हैं वो विकास के मुद्दे पर ही वोट डालने में ज़्यादा यकीन रख रहे हैं और कहीं ना कहीं जो विधानसभा चुनाव में होने वाली देरी और 2019 के बाद लिए गए फैसले भी इन के वोटिंग पैटर्न पे असर डालेंगे। लेकिन अब कुल मिला के आज शाम तक पता चल जाएगा कि क्या पिछले चुनावों की तरह केवल 9% प्रत्याशी अनंतनाग कुलगाम में वोट करेंगे या इस बार आंकड़ा श्रीनगर और बारामूला की तरह रिकॉर्ड तोड़ेगा। कैमरामैन अरशद हुसैन के साथ आसिफ कुरैशी, ABP news, Sarhama, बिजबेहरा, अनंतनाग।